आप फौजी हैं आप जानते हैं सरहद पर हावी बने रहने की आपकी इक्शमता सिर्फ आपकी शारिरिकश टाकत पर निर्भर नहीं करती बलकि आपके पास हत्यार कैसे है, आपके साधन कैसे है उसी के अनुसार वर्चस्व होगा हमारे हाथों में सबसे पहला साधन है हमारा अपना शरीर, हमारा अपना मन, हमारी अपनी उर्जा अगर ये तीन चीज़ें सबसे उंचे स्थर पर काम करें तो जो भी छोटी मूटी चीज़ें हमारे हाथों में दी गई हैं उनका अचाना कि एक अलग ही महत्व हो जाता है. जिन लोगों का अपने सिस्टम पर कंट्रोल है छोटी छोटी चीज़ों से, वो बड़ी चीज़ें कर जाते हैं. सिर्फ इसलिए कि हमारे पास पहला साधन यही है, ये शरीर, ये मन, ये उर्जा. इसके उपर कुछ महारत हासिल करना बहुत बड़ा बदलाव लेके आएगा, खास तोर से एक फाजी के लिए, क्योंकि ये एक भारी महनत वाला काम है, ये एक अकेला जीवन है. अगर कोई अपने खुद के भीतर बिलकुल सुलजा हुआ नहीं है, तो अकेले होना बहुत मुश्किल है. एक योगी हमेशा अपनी इच्छा से अकेला होता है. इसलिए नहीं कि वो लोगों से घुल मिल नहीं पाता. सिर्फ इसलिए कि वो इतना सही से सुलजा होता है, आम तोर पर उसे ऐसा साथ नहीं मिलता, जो इतना ठीक से सुलजा हुआ हो. तो आप अकेले होना चुनते हैं, क्योंकि पता हैं, जब गौतम बुद्ध के शिश्यों में से एक ने उनसे पूछा, किसी के साथ चलना अच्छा है या अकेले चलना? गौतम ने कहा, किसी मूर्ख के साथ चलने से अकेले चलना बहतर है. एक सानिक के लिए भी ऐसा ही है. आपके बगल में किसी बेवकूफ के होने के बजाएं अकेले होना बहतर है, न? अगर बेवकूफ बॉर्डर के उस पार हो तो ये अच्छी चीज़ है. अगर वो आपके बगल में हैं, तो ये अच्छी बात नहीं है. इसलिए एक योगी की तरह एक सैनिक को भी सीखना होता है, कि अपने शरीर, मन, उज़ा को इस तरह से सुलजा लें, कि अकेले होना संघर्ष न रह जाए. क्योंकि इसमें बहुत बड़ी ताकत है. और व्यवस्थित करने की एक शमता है, कि अकेले होना कोई मुद्दा नहीं है. जो लोग हर समय मजबूरी में किसी का साथ चाहते हैं, लोगों से मुलाकात करने, घुलने मिलने और साथ रहने में कुछ गलत नहीं है. पर अगर ये एक मजबूरी भरी ज़रूरत है कि आपको किसी के साथ या चीज के साथ होना ही हूँ, उस हालत में, इनसान बेवजह नाजुक बन जाता है, खास तोर से, जिस काम में आप हैं, वहां नाजुकता का मतलब, जिन्दगी या मौत हो सकता है. जिस काम में आप हैं,